हेलो फ्रेंड्स, मैं केशव कुमार देव Medical Classes के इस नए वीडियो में आपका स्वागत करता हूं। आज के इस वीडियो में हम लोग देखेंगे ng tube के बारे में, जिसका फुल फॉर्म nasogastric tube भी होता है। Nasogastric tube यानी ng tube, जिसे गैस्ट्रिक फीडिंग ट्यूब भी कहा जाता है, एक पतली लचीली ट्यूब होती है। आप यहाँ इमेज में देख सकते हैं, यह एक पतला और लचीला ट्यूब होता है। नेक्स्ट है, यह पॉलीइथिलीन या सिलिकॉन से बना होता है, यानी या तो यह पॉलीइथिलीन से बना होगा, नहीं तो यह सिलिकॉन से बना हो सकता है। इस ट्यूब को नॉस्ट्रिल के रास्ते स्टोमक में डालते हैं, यानी इस ट्यूब को इस इमेज में आप देखिए, नॉस्ट्रिल यानी नाक के रास्ते स्टोमक में इंसर्ट करते हैं। इसका जो टिप होता है वो स्टोमक में होता है। इसका यूज किस लिए करते हैं, तो इसका यूज स्टोमक फीडिंग के लिए करते हैं, यानी पेट में भोजन पहुंचाने के लिए करते हैं। दूसरा है गैस्ट्रिक लेवेज के लिए करते हैं, यानी पेट से कुछ बाहर की ओर एस्पिरेट करना हो, खींचना हो, तो इसमें सिरिंज लगा के हम लोग खींच लेते हैं। नेक्स्ट है स्टोमक ड्रेन के लिए करते हैं, यानी पेट से ड्रेन करना हो, यानी कुछ बाहर निकालना हो, तो इसका जो ये लास्ट टिप होता है इसमें सिरिंज लगा के हम लोग बाहर की ओर खींच लेते हैं। नेक्स्ट है राइल्स ट्यूब का कलर कोड, यानी कि कलर देख के हम कैसे बता सकते हैं कि इसका साइज क्या है। इसका साइज फ्रेंच में आता है। आपको पता होना चाहिए कि एक फ्रेंच में जीरो दशमलव तीन तीन सेंटीमीटर होता है। तो सिक्स फ्रेंच का जो ng tube होता है वो लाइट ग्रीन कलर का होता है। एट साइज का ब्लू कलर का होता है। टेन साइज का ng tube ब्लैक कलर का होता है। ट्वेल्व फ्रेंच का ng tube वाइट कलर का आता है। फोर्टीन फ्रेंच का ng tube dark green colour का आता है। सिक्सटीन फ्रेंच का ng tube ऑरेंज कलर का आता है। एटीन फ्रेंच का ng tube रेड कलर का आता है। ट्वेंटी फ्रेंच का ng tube येलो कलर में आता है। ट्वेंटी टू फ्रेंच का वायलेट कलर में आता है और ट्वेंटी फोर फ्रेंच का लाइट ब्लू कलर में आता है। नेक्स्ट है ng tube के पार्ट्स का नाम, यानी कि इसके किस पार्ट्स को हम लोग क्या कहते हैं। जो तो इसका जो टिप होता है उसमें एक छिद्र होता है, उसको हम लोग लेटरल आई कहते हैं। और इसके पूरे पाइप पे यानी कि पूरे ट्यूब पे एक लाइन होता है जिसको रेडियो ओपिक लाइन बोलते हैं। इसमें ग्रीन कलर का यह लाइन है। रेडियो ओपिक लाइन को इसलिए दिया जाता है ताकि जब एक्सरे किया जाए तो इसमें एक्सरे में यह दिखे कि यह ng tube है, ताकि कोई कन्फ्यूजन ना रह सके। उसके बाद पूरे ट्यूब पे लेंथ का मार्किंग होता है, यानी कि कितना साइज का, मतलब कितना लंबा यह ng tube है वो पूरे ट्यूब पे लिखा हुआ होता है। लास्ट में इसमें एक ड्रेनेज पोर्ट होता है, दो होता है, एक होता है टेन एम एल सिरिंज के लिए और दूसरा होता है टॉमी सिरिंज के लिए। तो दोस्तों ng tube पे वीडियो यहीं पे समाप्त होता है। वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट में ज़रूर बताएं। साथ ही साथ वीडियो को लाइक ज़रूर करें और अगर वीडियो अच्छा लगा तो इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें ताकि आपको ऐसे ही वीडियो मिलते रहें।